दोस्तों आभी के टाइम में मादलब 2020 में Instagram कॉर नहीं यूज करता है, तो Instagram यूज करने वाला जो यूजर है वो बहुत सरे जो गलती करता है, तो इसलिए उसका जो follower है, like है, comment से वो नहीं आता है, तो इस वीडियो में हम ऐसा 4 tips बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही helpful होगा तो वीडियो को पूरा last तक देखिए, जिसका help से आपका जो बहुत सरे followers है वो आप गेंड कर सकते हो बहुत ही easy तरीके में, तो यह originally 100% work करता है, तो आप इस वीडियो को पूरा last तक देखिए, तो हाई, I am Kostov, I am Neroaching, Kostov Wai-Fi, हम ऐसे की तरह हम एक बात कहेंगे, आप मे YouTube में search करेंगे, how to gain followers in Instagram, यह आप search करोंगे, तो बहुत सारे लाखो वीडियो आ जाएगा आपको YouTube में, उसमें बहुत लाखो कोड़ों भी हुए, लेकिन वो जो tips देता है वीडियो में, वो totally fake है, यही वीडियो देखिए, आप गलती करते हो कि आपका जो followers है, वो gain नहीं हो होता है, उसके चलते है, आपका जो account है, वो free हो जाता है, तो इस वीडियो में हम ऐसा 4 tips बताएंगे, जो आपके लिए बहुत ही helpful होगा, तो वीडियो को पूरा last तक देखिए, और उसके बाद आप comment में बताना, कि मेरा वीडियो कैसा लागा, आपके लिए tips अच्छा होता है, उसके चलते है, आपका जो भी Instagram का जो भी account है, उसमें बहुत ही impact पड़ता है, तो उसको आप मत ही किजिए, तो बढ़ते है जो fast tips है उसके तरब, तो fast जो tips है वो है, आपका जो भी Instagram का जो भी photos आप डालते हो, उसमें आपको एक caption देना होगा, तो आप सब लोग caption तो देते हो, लेकिन वो जो caption होता है, वो eye catching नहीं होता है, तो आपको जो भी photo upload करना होगा, उस time आपको एक eye catching, एक आच्छा सा caption देना होगा, मतलब आज का यह खाना खाया, आज यहां पे घुमने गाया, यह ऐसा कुछ नहीं है, आच्छा सा caption देना होगा, जिसके चलते है आपका जो भी photo है, वीडियो है, वो rank कर पाए Instagram पे, एन उसके साथ साथ आपको hashtag जो होता है, वो भी आपको देना पड़ेगा, जो भी आपका photo है, जो भी topic के उपर, जो भी photo है, वीडियो है, उसका चलते ही आपको उसका same and similar जो tag होता है, जो hashtag होता है, उसको आपको देना तो इसी चलते हैं, आपका जो भी photo है, वो rank करेगा Instagram पे, और एक बात है, आपका photo में जो भी comment आएगा, उसको जल से जल आपको reply करना होगा, उसी चलते ही आपका जो भी photo है, वो Instagram पे rank करेगा, तो दूसरा जो टीप से, वो है daily post करना, तो आपका जो भी photo है, जो भी video आप तो ज्यादा चांसे उसमें like and comment आना, अगर like and comment आएगा उसके बाद आपका followers भी gain हो जाएगा, तो ये भी एक बहुत ही helpful tips है, तो बहुत सरे लोग ये use नहीं करता है, तो मैंने सोचा आपको बोलना चाहिए, तो मैंने बोल दिया, तो उसके बाद third जो tips है, आपका जो status होता ह Instagram में, उसको use करना चाहिए, क्योंकि ऐसे बहुत सरे user है, गोटो देख देखके partition हो जाता है, उसके बाद हो जाता है status में, तो आपको photo भी upload करना होगा, साथ साथ status भी upload करना होगा, क्योंकि Instagram का जो algorithm है, वो बहुत ही अच्छा है, जैसे Facebook का algorithm है, ऐसे ही Instagram का algorithm है, क्योंकि Facebook का Instagram है, तो आपको एक चीज समझ में रागना होगा, कि जो भी आपका engagement आ रहा है, आपका photos में, वीडियो में, उसको बढ़ाना होगा, तो यह कैसे होगा, आपको hashtag डर ला होगा, caption डर ला होगा, आपको status में photo भी upload करना होगा, यह सब आपको करना होगा, उसके बाद जो आता ह है, important जो चीज है, वो है, interaction, आपको कोई भी unknown person message करेगा, कि भाया, यह कैसे होगा, वो कैसे होगा, यह कह है, वो कह है, तो आपको यह सब उसको reply देना होगा, क्योंकि आप अगर सोचेंगे कि वो unknown person है, उसको हम पैचनत नहीं है, तो कि उसको message करेंगे, तो पहले एक आप च unfollow कर देगा, तो ऐसे ही, बहुत सरे जो user है, ऐसे ही, जो engagement आता है, ऐसे ही होता है, तो आपको यह tips follow करना होगा, तो दोस्तों मेरा एक personal experience था, जो opinion था, वो आपके साथ share किया, and एही है, जो actual जो process है, and actual जो tips है, वो एही है, अगर आप कोई भी auto follower का use करते हो, तो आपका जो comment box में लिख दो, कि वीडियो का आपको कैसा लागा, मैं फार्ष में ही बोलाता, and आप मेरे channel में नहीं है, तो आभी कभी subscribe कर लो, क्योंकि मैं हर दिन ऐसा ही technology related वीडियो लाता रहता हूं, so मिलते है next वीडियो में, आज के लिए बाई, जय हिंद, बंदे मातरा,